Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम लोग UPTET के evs यानी कि पर्यावरणीय अध्ययन का प्रैक्टिस सेट एट कर रहे हैं और इसमें आज का हमारा topic है पर्वत और पठार, जो कि भारत और उत्तर प्रदेश के संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को इसमें शामिल किया गया है इस topic से। तो आइए इसको देखते हैं। सबसे नवीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो सबसे नवीनतम पर्वत श्रृंखला अगर आपसे पूछ ली जाएगी इन ऑप्शंस में तो आपका ट्रांस हिमालय है, वृहद हिमालय है, लघु हिमालय है या फिर शिवालिक हिमालय है। तो ये हिमालय के ही पार्ट्स हैं, ठीक है। और इनमें जो सबसे नवीनतम पर्वत श्रृंखला है वो आपकी है आपका शिवालिक हिमालय, ठीक है। तो शिवालिक हिमालय जो है ये आपकी नवीनतम पर्वत श्रृंखला है हिमालय की जो है सभी श्रेणियों में, ठीक। यह हिमालय की सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है और यह कम ऊंचाई की श्रृंखला है, ये भी आप याद रखेंगे, यह कम ऊंचाई की श्रृंखला है और इस पर घने वन पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये शिवालिक वाला क्षेत्र कहाँ पे आपके हिमाचल साइड में जो है शिवालिक वाला क्षेत्र आ जाता है, शिवालिक हिमालय का क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं हम लोग, दक्षिण के पठारी भाग की आकृति किस तरह से है? तो दक्षिण का पठारी भाग यानी कि आपका जो भारत का नक्शा है इस तरह से बना हुआ है, ठीक है। लास्ट में आप लोग देखते हो कि नीचे इस तरह से है, ठीक। तो इसकी जो आकृति है वो अधिकतर पठारी भाग की आकृति लगभग आपकी त्रिभुजाकार आकृति आती है नीचे साइड में। तो दक्षिण का पठारी भाग का जो आकृति है वो आपकी होती है किस तरह की, तो वो जो है लगभग त्रिभुजाकार आकृति इसकी बनती है, ठीक। तो ये आप याद रखना, दक्कन के पठारी भाग का निर्माण किस चट्टानों से हुआ है, एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जाता है। तो इनमें जो है इनका निर्माण लावा से निर्मित बेसाल्ट शैलों से हुआ है, जो आपका दक्कन का पठारी भाग है, ठीक है ना। तो बेसाल्ट शैलों से इनका निर्माण हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखते हैं हम लोग, उत्तर भारत को दक्षिण भारत से कौन अलग करता है? तो उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करता है आपका सतपुड़ा पर्वत, विंध्याचल पर्वत श्रेणी या फिर अरावली पर्वत श्रेणी या फिर छोटा नागपुर पठार। तो जो उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करता है वो आपका अलग करता है विंध्याचल पर्वत श्रेणी, ठीक है ना। तो विंध्य आपका जो श्रेणी है वो आपको उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करती है। तो इसको जो है एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जाता है कि भारत का विभाजक किसको कहा जाता है? तो जो भारत का विभाजक कहा जाता है वो आपके विंध्याचल पर्वत श्रेणी को कहा जाता है। यह उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करता है, इसीलिए इसको बोलते हैं भारत का विभाजक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं हम लोग, दक्षिण भारत की सर्वोच्च चोटी। तो दक्षिण भारत से आपसे दो क्वेश्चन पूछा जाता है, एक तो आपसे सर्वोच्च चोटी पूछी जाती है और दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि दूसरे नंबर पे यानी कि सेकंड सर्वोच्च चोटी जो है दक्षिण भारत की कौन सी है। तो आपको यहाँ पे सर्वोच्च चोटी बताना है, तो सर्वोच्च चोटी आपको याद रखना है कौन है, अन्नाईमुड़ी, ठीक है ना। अन्नामलाई पर्वत पर है अन्नाईमुड़ी। और अगर सेकंड की बात हो जाएगी तो सेकंड आपका कौन सा है, तो वो है आपका डोडा बेट्टा। तो ये दोनों आपको याद रखना है, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैंने दोनों लिख दिया है, तो इसको आप जरूर याद रखेंगे।
अन्नामलाई पर्वत पर है केरल में, कौन सी? अन्नाईमुड़ी चोटी, ठीक है। और यह दक्षिण भारत की सर्वोच्च यानी कि सबसे ऊंची चोटी है। और नीलगिरी पर्वत पर तमिलनाडु में है क्या? डोडा बेट्टा चोटी। तो डोडा बेट्टा चोटी दक्षिण भारत की दूसरी सर्वोच्च चोटी है। तो पहली और दूसरी दोनों आपको याद रखना है, कोई भी आपके एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, अधिकतर अब दूसरी पूछा जाता है, तो दूसरी आप लोग जरूर याद रखना। मेघालय का पठार किसका विस्तार है? तो मेघालय का पठार किसका विस्तार है, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो ये आपका प्रायद्वीपीय पठार का विस्तार है, या फिर तिब्बत के पठार का, या हिमालय का, या फिर अरावली का। तो भारत के जो नक्शे में आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ पे आपका दक्कन का पठारी भाग हो जाता है, नीचे साइड का नक्शा है। उसके बाद यहाँ पे आपका इधर से जो नॉर्थ ईस्ट वाला साइड बढ़ता है तो नीचे की साइड में ही आपका क्या है, वहाँ पे आपका मेघालय है, ठीक है। तो मेघालय का पठार जो विस्तार है ये आपके प्रायद्वीपीय पठार, इसी को प्रायद्वीपीय पठार बोलते हैं, जो आपका दक्कन का पठार है, ठीक है। तो प्रायद्वीपीय पठार का ही विस्तार है ये आपका इधर साइड में जो नॉर्थ ईस्ट में आपका मेघालय का पठार है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये भी आपका हो जाएगा प्रायद्वीपीय पठार, ठीक। तो मेघालय का पठार किसका विस्तार है? तो ये प्रायद्वीपीय पठार का ही विस्तार है। और मेघालय के पठार से एक और क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट पूछा जाता है वो आपसे पूछा जाता है कि गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ कहाँ पे स्थित है। तो गारो, खासी और जयंतिया का जो आप संबंध स्थापित करेंगे किसके साथ, वो मेघालय के साथ आप स्थापित करेंगे। ये तीनों आप मेघालय से संबंधित याद रख लीजिएगा, गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ, ठीक है ना। और जो मेघालय का पठार है इसी को हम शिलांग पठार भी कहते हैं। मेघालय का पठार किसका विस्तार है? तो ये प्रायद्वीपीय पठार का ही विस्तार है। तो इसमें आपको याद रखना है गारो, खासी, जयंतिया पहाड़ियाँ, ठीक है, मेघालय पठार से संबंधित। अब यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है नेक्स्ट की निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, तो आपको गलत वाला बताना है, ठीक है। यहाँ पे पूछा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो सतपुड़ा श्रेणी की जो सर्वोच्च चोटी होगी वो आपकी धूपगढ़ चोटी है, ये आपका क्या है, सही है। अरावली श्रेणी का जो सर्वोच्च चोटी है वो आपका गुरु शिखर है माउंट आबू में, आपने इसको पढ़ा होगा सिरोही जिले में, ठीक है। कर्नाटक पठार की चोटी कलसुबाई, तो ये आपका गलत है, ठीक है। तो आपको बताना था कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ये, ठीक है। कलसुबाई किसकी है? तो कलसुबाई जो है महाराष्ट्र की सर्वोच्च चोटी है, ये आपके हरिश्चंद्र पहाड़ी पर स्थित है। और कर्नाटक पठार की जो सर्वोच्च चोटी है वो आपकी कुद्रेमुख है। मेघालय पठार का जो सर्वोच्च श्रेणी आपका दिया गया है वो आपका नौकरेक दिया गया है, ठीक है। तो मेघालय पठार और नौकरेक से संबंधित है। तो यहाँ पे आप याद रखेंगे कि जो कर्नाटक पठार है उसकी सर्वोच्च चोटी कुद्रेमुख है, हरिश्चंद्र पहाड़ी की है कलसुबाई, और कलसुबाई ही महाराष्ट्र की सर्वोच्च चोटी है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं अब।
अरावली और विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो अरावली और विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य आपसे पूछा गया है कि कौन सा पठार स्थित है, तो ये आपको इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद याद रखना है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको याद रखना है क्या, मालवा का पठार, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है ये आपका है मालवा का पठार। ये अरावली और विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य में स्थित है। इसका विस्तार आपके मालवे के पठार का विस्तार आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में फैला हुआ है, ठीक है ना। तो मालवा का पठार, और इसमें देखिए मालवा का पठार अरावली और विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य में स्थित है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट की ओर हम लोग चलते हैं। सर्वाधिक लौह अयस्क और कोयले की प्राप्ति कहाँ से होती है? तो कौन सा पठार से आपको सबसे अधिक लौह अयस्क और कोयले की प्राप्ति होती है? छोटा नागपुर पठार, मालवा का पठार, दक्कन का पठार या फिर छत्तीसगढ़ पठार। तो इसमें जो आपका सबसे अधिक लौह अयस्क और कोयले की प्राप्ति होती है वो आपको होती है छोटा नागपुर पठार से, ठीक है ना। तो छोटा नागपुर पठार को जो है एक क्वेश्चन आपसे और पूछा जाता है कि भारत का खनिज हृदय किसको कहा जाता है? तो भारत का खनिज हृदय कहा जाता है छोटा नागपुर पठार को। यहाँ पर लौह अयस्क और कोयला अधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो छोटा नागपुर पठार भारत का खनिज हृदय, यहाँ पे लौह अयस्क और कोयला अधिक मात्रा में पाया जाता है, इसको आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर आते हैं। उत्तर भारत को दक्षिण भारत से कौन अलग करता है? तो ये क्वेश्चन शायद दो बार आ गया है, इसको पहले भी हम लोग कर चुके हैं। तो विंध्याचल पर्वत श्रेणी, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन हम लोग एक बार कर चुके हैं, इसको भारत का विभाजक कहा जाता है। गलती से क्वेश्चन फिर से टाइप हो गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, उत्तर प्रदेश की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? ये आपको ये बताना है कि उत्तर प्रदेश की सर्वोच्च चोटी कौन सी है। एमसठ चोटी है, धूपगढ़ चोटी है, गुरु शिखर है या फिर राकापोसी है। तो इसमें आपको याद रखना है कैमूर पहाड़ियों पर आपकी एमसठ चोटी जो है ये आपके उत्तर प्रदेश की सर्वोच्च चोटी है। ये भी आपके उत्तर प्रदेश से संबंधित एग्जाम्स में कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इसको आप जरूर याद रखना। उत्तर प्रदेश की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? एमसठ चोटी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर आते हैं हम लोग। भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन है? तो ये क्वेश्चन में कई बार कंफ्यूजन होता है, लेकिन इसका जो आंसर अधिकतर एग्जाम्स में आपका सही होता है वो कौन सा होता है? माउंट केटू, यानी कि आपका इसी को बोलते हैं गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है, गॉडविन ऑस्टिन या फिर माउंट केटू जो है ये भारत की सर्वोच्च चोटी है। ये पूर्ण रूप से भारत में स्थित नहीं है, ठीक है ना। एवरेस्ट आपका नेपाल, चीन वाले, नेपाल में, चीन में, ए, चीन वाले एरिया में है, और आपका ये कंचनजंगा भी भारत और नेपाल वाले क्षेत्र में है, ठीक है। माउंट केटू भी आपका पीओके यानी कि पाक अधिकृत कश्मीर इन सब वाले क्षेत्रों में है। ये भी जो है पूरी तरह से भारत में स्थित नहीं है, लेकिन भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी जो है माउंट केटू को माना जाता है, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे।
किस क्षेत्र में है ये भी पूछ लिया जाता है, तो ट्रांस हिमालय क्षेत्र में कराकोरम श्रेणी पर स्थित है आपकी भारत की सर्वोच्च चोटी, जिसका नाम क्या है? माउंट केटू। इसकी ऊंचाई 8611 मीटर है और आपको पता है कि एवरेस्ट की कितनी है? 8848, ठीक है ना। तो ये आपका माउंट केटू विश्व का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, तो दूसरे नंबर पे है। पहले नंबर पे आपका एवरेस्ट है, दूसरे नंबर पे आपका माउंट केटू पूरे विश्व का, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि विश्व का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है, तो वो आपका माउंट केटू ही है। और तीसरा पूछ लेगा तो तीसरा आपका कंचनजंगा है, ओके, विश्व का तीसरा, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे जरूर कि पूर्ण रूप से भारत में स्थित सर्वोच्च चोटी है। एक बार क्वेश्चन ये भी exam में आया था जिसमें ऑप्शन में क्वेश्चन में आपको सीधा सीधा लिखा था कि पूर्ण रूप से भारत में स्थित, यानी कि उस पर कोई विवाद ना हो, वो पीओके में ना हो, उसका कोई हिस्सा जो है, जैसे कुछ हिस्सा आपके कंचनजंगा का सिक्किम में है तो कुछ आपका नेपाल में है, और जो है इस तरह से जो है ये पूरी तरह से आपके भारत क्षेत्र में ही स्थित होनी चाहिए। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, इसका आंसर क्या होगा? ये है आपका नंदा देवी, ठीक है। नंदा देवी पूरी तरह से आपके भारत में स्थित है और नंदा देवी कहाँ पे है? तो नंदा देवी आपका उत्तराखंड में है, ये भी आप याद रखना, ठीक है ना। तो उत्तराखंड में है। तो अगर आपसे क्वेश्चन लिखा हुआ है कि पूरी तरह से भारत में स्थित सर्वोच्च चोटी कौन सी है, तो वो है आपकी नंदा देवी, ठीक है। अगला देखिए, नंदा देवी पर्वत उत्तराखंड में स्थित नंदा देवी पर्वत जो है ये पूरी तरह से भारत में स्थित सर्वोच्च चोटी है भारत की, ओके। अगला क्वेश्चन है कि मैकाल पठार किस राज्य में स्थित है? तो मैकाल पठार जो है ये भी आपका इंपॉर्टेंट होता है, तो ये आपका स्थित है छत्तीसगढ़ राज्य में, ठीक है ना। तो ये भी आप याद रखना, छत्तीसगढ़ राज्य में आपका मैकाल पठार स्थित है। और आपको एक क्वेश्चन इसमें और याद रखना है, आपने अमरकंटक का नाम सुना होगा, ठीक है ना। तो मैकाल पहाड़ी की जो सर्वोच्च चोटी है, जो सर्वोच्च शिखर है, वो क्या है? वो आपका अमरकंटक है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो मैकाल पठार छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है और मैकाल पहाड़ी की जो सर्वोच्च चोटी है उसका नाम क्या है? अमरकंटक। क्वेश्चन नंबर 14 में आते हैं, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो प्राचीनतम पर्वत श्रेणी आपसे पूछा गया है, हिमालय है, अरावली है, सतपुड़ा है या फिर विंध्य श्रेणी है। तो सबसे प्राचीन ये विश्व की प्राचीनतम श्रेणियों में आता है कौन? आपका अरावली श्रेणी, ठीक है। अगर हिमालय को आप देखेंगे तो हिमालय प्राचीन नहीं है, हिमालय क्या है? ये नवीन वलित पर्वत है, ठीक है ना, नवीन पर्वत, नवीन श्रेणी है, ठीक है। इसका विस्तार जो है बाद में हुआ है। अरावली जो है बहुत पुरानी पर्वत श्रेणी है, ठीक है। तो ये प्राचीनतम पर्वत श्रेणी या फिर अवशिष्ट पर्वत श्रेणी इसको बोला जाता है, किसको? अरावली को, ठीक। तो अरावली श्रेणी संसार की सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है, ओके।
हिमालय श्रेणी क्या है? नवीनतम वलित पर्वत श्रेणी का उदाहरण है। तो ये याद रखना कि हिमालय जो है आपका नया है, अरावली आपका पुराना है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जानते हैं? तो सह्याद्री के नाम से किसको जानते हैं? पश्चिमी घाट को, पूर्वी घाट को, सतपुड़ा को या फिर अरावली को? तो जो आपका सह्याद्री है ये बोला जाता है आपका पश्चिमी घाट को। पूर्वी घाट को क्या बोला जाता है? तो पूर्वी घाट को बोला जाता है पूर्वाद्री, ठीक है। तो पूर्वाद्री बोला जाता है पूर्वी घाट को। ये तो आपको इंपॉर्टेंट, आप लोग इसको ध्यान से देखेंगे कि पूर्वी घाट है तो पूर्वाद्री हो गया, लेकिन पश्चिमी घाट का आप याद रखेंगे सह्याद्री, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, अच्छा इसमें देख लीजिए कि पश्चिमी घाट में जो आपकी पर्वत श्रृंखला स्थित है इसको आपका सह्याद्री के नाम जाना जाता है, पश्चिमी तट पे स्थित है, तो ये आपको पता है। तो पश्चिमी घाट है कहाँ पे? अगर आपने देखा होगा इस तरह से भारत का अगर नीचे वाला नक्शा देख रहे हैं तो ये आपका जो है आपका ईस्ट साइड हो जाता है, ये आपका वेस्ट साइड हो जाता है, पश्चिम साइड हो जाता है। तो ये इधर पूर्वी घाट होता है आपका, इधर आपका पश्चिमी घाट होता है, ठीक है ना। तो पश्चिमी घाट इधर है और पूर्वी घाट आपका इधर है, ठीक, ईस्ट वेस्ट। तो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन स्थल को क्या कहा जाता है, इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इधर आपका पूर्वी घाट आ रहा है, यहाँ पे मिलता है, ठीक है, यहाँ से पश्चिमी घाट आ रहा है, यहाँ पे इसका मिलन स्थल है, तो इसको क्या कहा जाता है पूछा जाता है। यहाँ पे कौन सी पहाड़ी स्थित है ये भी पूछ लिया जाता है। तो पालनी पहाड़ी, नीलगिरी पहाड़ी, अन्नामलाई या फिर सेवराय पहाड़ी। तो इनका जो मिलन स्थल है यहाँ पे आपका है क्या, नीलगिरी पहाड़ी, ठीक है। तो नीलगिरी पहाड़ी कहाँ पे, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन स्थल पर स्थित है आपका नीलगिरी पहाड़ी। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आते हैं अब। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है, ये भी क्वेश्चन आपसे कई बार पूछ लिया गया है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे शामिल कर लिया गया है कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित सर्वाधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है। Saddle Peak, Mount Thuillier, Mount Diablo, Mount Koel. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये आपको याद रखना है, सैडल पीक जो है ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित सर्वाधिक ऊंचाई वाली चोटी है, ठीक है। तो इसी के साथ जो है कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न थे आप लोग के साथ ये समाप्त होता है। अगर आपको पसंद आया तो आप वीडियो को क्या करेंगे, शेयर करेंगे अपने फ्रेंड के साथ जो भी आपके UPTET की तैयारी कर रहे हो। वीडियो को आप लाइक करेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।